तो गाइज आज आप लोगों का फिर से सवागत एक और नहीं वीडियो में आप देख रहे हैं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो गाइज आज के आपने इस वीडियो में कंपेर करें दो फ्लैक्शिप्ट स्मार्टफोन को तो पहला आता है सैमसंग की तरफ से वह आइफोन थार्टीन प्रो मैक्स तो हम इनी स्मार्टफोन को हाडवेर और सौफवेर के बेसिस पे कंपेर करेंगे तो सबसे पहले केटेकरी आती है वह आती है डिस्प्ले की तो सैमसंग की बात करें तो सैमसंग एस 22 अल्ट्रा के अंदर हमें 6.8 इंच की सूपर आडेप्टिव रिफ्रेश रेट मिलती है और अब बात करें आइफोन की तो आइफोन के अंदर हमें लिक्विड रेटीन डिस्प्ले मिलती है जिसके अंदर हमें 120 हर्स की रिफ्रेश रेट या अडेप्टिव रिफ्रेश रेट देखने को मिलती है तो दोस्तों अब हमार बारे बारें 12-10 मेगा कीचल का सेट अप मिलता है अगर हम बात करें देखने को मिलता है अगर हम 12 मेगा कीचल का फ्रैमरी 12 मेगा प्रिक्सल का ही देखने को मिलता है तो अब हमारी एगली के ग्रीहां यह पाइटरी कि जो कि 40-4 फोड की год सबस्क्राइब आई-फोन आई-फोन के नादर हमें एप्रोक्ष 327 मेल देखने को मिलती है फिक्स निए कbew했어 का में धिशते मुझरों इस डाटा के बारे में कुछ क्रफोर्मेशन नहीं कि अड़ी सो एमेज ही है यह से कम है यह फिर ज्यादा और यह हमें 30 वार्ट की फार्स चार्जिंग सपोर्ट करती है आईफोन की बैटरी मिलता है तो अब हम बात करते हैं इन दोने के प्रोसेसर किया फिर दिल कहो या फिर दूसरा प्रोसेसर हमें की देखने का मिलता है हो आता है एक्सिन नोस 220 रह फिर ंऊग या किसे कुछ भी प्रोनाउंस कर सकते हैं आईफोन की अडर हमें आईफोन की अधर है और हमें आईफोन का hexa core A-15 Bionic चिप देखने को मिलता है यो दो Election दग्ऐ के बात करें तोसें ह की बराबरी करिए नहीं सकते, तो इसके अंदर हमें Apple की Processor काफी अच्छा देखने को मिलता है अंदर काशी अच्छी पर्फूमिंच निकाल के दे सकते हैं , आप पैसे करते हैं कि हम इन दोनों के इंदर कौन सा Operating System देखने को मिलता है या The software to run करते हैं को YouTube कोना तो देखने को मिलता है तो हमें Samsung के अंदर Android 12 पर बेस्ट वन यूए 4 देखने को मिलता है और अगर हम बात करें iPhone की तो iPhone के अंदर हमें iOS 15 देखने को मिलता है दोस्तों Samsung का एक One UI खुद का UI है जिसके अंदर हमें काफी पर इंस्टॉल्ड एप देखने को मिलेंगी और iOS एपल का हमें उसे कुछ एकदम या फिर ब्लोट वेर देखने को नहीं मिलेगा कंपेर करें सैमसंग की तो आब बात करते हैं इन दोनों फोन के शक्योर्टी की आखिरर मिलते है तो सेमसंग के अंदर हमें फिंगर प्रिंट याईडि देखने को नहीं मिलती है। अबहाँ हो एक दूसरे के अंदर देखने को नहीं मिलते हैं नो डाउट सेंसंग अंधर हमें हर फीचर देखने को मिलता लेकि एक एक एक्सट्रा ऐसा फीचर है जो हमें iPhone के अंदर देखने को नहीं मिलता है इसका अगर आपको वीडियो पसंद आये तो चैनल को लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें और थैंक्स वर वाच्छा झानल को लाइक करें और रस्व पस्क्राइब करें और सब CRच करें